नमस्कार दोस्तों राइसेंस गराज में फिर से एक बार आपका स्वागत है और इधर आप देख सकते हैं इस रेनोड लोगन का वाइपर राम का कैसा आवाज आ रहा है हो तो इस वीडियो में हम लोग यह आवाज कैसे बंद किया जाए वह देखेंगे तो चले शुरू करते इधर मैं पहले यह वाइपर राम पूरा बाहर निकालूगा तो यह दोनों नट निकाल कि आपको पूरा वाइपर राम बाहर निकालना है यह निकल गया मेरा वाइपर राम बाहर और इतर मैं अभी वाइपर चालो करके देखूँगा कौन सा आवाज कर रहा है वो तो इध कि ये अभी क्या करना है वह इसका क्या निकाला तो इधर आप देख सकते कितना रस्टी हो गए वह किसी न तो इसको निकालने को ट्राई किया था इसे मुझे लग रहा है क्योंकि यह नट पुरा स्लिप करके रखा है इसका पूरा मोटर अगर अपने डलना चाहोगे तो आपको 8000 रुपया पड़ेगा यह पूरी एसेंबली डालनी पड़ती है एकी पार्ट जैसा नहीं आता है इसको पूरा अंदर नहीं डाला है और इससे आवाज नहीं आ रहा है जब वो पूरी एसेंबली गुमती है तब ही वह आवाज आता है क्योंकि अंदर सब जाम हुआ है इस बोल्ड के नीचे तो इसको मैं अभी तोड़ा हैक करूँगा तो इदर अब देख सकते हैं यह एक मोटा नट था इसको मैंने फाइल मार मार के मार मार के ऐसा पतला किया है यह पूरे नट को इदर अब देख सकते हैं कैसे मैंने इसको आदा जैसा बना है तो इसको मैं अभी पहले इदर डाल और बाद में इसके उपर से मैं इसका ओरिजिनल नट है वह डालों तो इधर मैंने क्या किया है कि वाइपर आम पूरा अंदर नहीं डाला है तो उस ग्रूव में नहीं बैट रहा है यह सिर्फ उपर से ही लगाया हुआ है तो वह पूरी असेम्बली अभी नहीं गुमेगी सि तो इधर मैं आपको दिखाऊंगा यह टाइट कैसे करना है इधर देखे एक ऐसा पाना है फ्लैट पाना है तो यह फ्लैट पाना में निचे डालूँगा और उपर से इसको टाइट करूँगा अब मैं वाइपर चालू करके देखूंगा आवाज आ रहा है या नहीं करके इधर आप देख सकते हैं मेरी पूरी असेमली नहीं गुम रही है सिर्फ उपर से ही वह आप गुम रहा है क्योंकि मैंने यह पूरा अंदर नहीं डाला है इसी वाज़े से मैंने दो नट डालके इसको उपर से उपर ही टाइट किया है और अभी आवाज भी इधर आप किया आता रहोगा और कमेंट करने को मत बूलेगा तब तक अपना क्याल रखें फिर मेलेगा